आज हम बनाएंगे चिकन तिका बार्बिक्यू यह वही वाला चिकन तिका है जो कि रस्टरोंट्स में सर्फ किया जाता है या फिर शादियों वगरा में सर्फ किया जाता है एक तो चिकन स्टीम होता है और दूसरा चिकन तिका होता है जो कि मुस्ली शादियों वगरा पे सर् जब आध्षा लगता है इस तरह करके चोटे-चोटे करके हमने पीची बना लिये हैं एक चिकन के तक्रीवण 15-16 पीची मैंने कर लिये हैं अब हम इसके उपार अध्रक और लहसन का पेज़ डालेंगे वन टेबल स्पून दही हम इसके उपार डालेंगे टू टेबल स्पून सफेज सेरका हम डालेंगे वन टेबल स्पून अगर आपके पास बार्बीक्यू स्पून हो ता आप भी इसमें वन टेबल स्पून एड़ कर सकती हैं यह साबुद धनिया है जिसे मैंने खूट लिया है इस तरह करके मोटा मोटा क्रश्च कर लेना है यह टू टी स्पून हम इसमें डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून भुना हुआ और कुटा हुआ जीरा हम इसमें डालेंगे वन टी स्पून इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा तिक्कों में काली मिर्श का पाउडर हम इसमें डालेंगे वन टी स्पून कसूरी मीथी हम इसमें डालेंगे वन टी स्पून जिसे मैंने हाथों की मदद से हलका हलका सा इस्टा करके क्रश कर लिया है यह हम इसके उपर डालेंगे वन टी स्पून चाट मसाला हम इसके उपर डालेंगे वन टी स्पून जाइफल और जावित्री का पाउडर है यह ज्यादा नहीं डालना बस 1 बाइ 4 टी स्पून हम इसमें डालेंगे फूट कलर है यह आपशनल है अगर आप एड़ करना चाहती है तो चुटकी भर आप एड़ कर ले नमक खास भी जाइका हम एड़ करेंगे यहाँ पर 1 टेबल स्पून एड़ कर रही हूँ अब हम चिकन के उपर यह मसाले अच्छे से लगाएंगे अच्छी तरह से हम इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरह से मसालों को हमने चिकन के उपर लगा लिया है अब हम इसे कवर करेंगे और इसे कम से कम ओवरनाइट के लिए हम इनेशन के लिए छोड़ देंगे अब सुबह बना ले रात को आप बार्बीक्यू कर ले या फिर एक दिन पहले बना ले अब हम इसे सीखों पर लगाएंगे इस तर करके एक एक पीस लेकर हम सीख पर लगाएंगे कोईलों को हमने धेका लिया है कोईले अच्छी तरह से जले हुए होने चाहिए और ये एक बात याद रखें कि जो कोईला है वो आप देख सकती है कि इसकी आग बिलकुल बुजी हुई है बिलकुल दहकते हुए कोईले है अगर आप इसके उपर ये सही तरह से दहकेंगे नहीं ये सही तरह से लाल नहीं हुए होंगे और आप ऐसे ही इसके उपर रखेंगे तो जो चिकन तिक्के होँगे वो जल जाएंगे अंदर से कुक नहीं होँगे तर एक बात का हमीशा खियार रखें कि जब भी आ बार्बीक्यू करें कॉइल को आप अच्छे से देहका लें और इसके उपर आग बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए अब हम इसे सेंकेंगे बिल्कुल नॉर्मल जो नॉर्मल इसके आँच होती है इस तरह करके इसके उपर आग बिल्कुल भी नहीं लगनी चाहिए ब्रश की मदद से हम इसके उपर घी लगाते जाएंगे करते जाएंगे और तकरीबन 10-15 मिनिट में हमारे चिकन तिकके रेडी होंगे यह चिकन तिकके हमारे रेडी हैं आप इसे सलाच से और लेमन जूस से गारणिश करके सर्फ करें बहुत ही जबरदस्त किसम के यह तिकके तयार होंगे आप इसे ज़रू ट्राय कीजिए और अग बुलिएगा, थैंक यू फॉर वाचिंग, आल्ला हाफिज